दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनिस आइडियाज और नएनी जैनकारी के वाला के लिए एक ऐसा बिजनिस जिसकी हमेशा डिमांड बनी रहे एंड जो आपको लगपती बना दे ऐसा बिजनिस करना हर कोई चाहता है लेकिन जानकारी के हभाव में बिजनिस सुरूर नहीं कर पाते कई लोग तो आपको निरास होने की जरूरत नहीं है क्योंकि आज हम आपको कुछ ऐ कैसे ही बिजनिस की पूरी डिटेल देने वाले हैं आप लोगों को इस वीडियो में एक ऐसे बिजनिस के बारे में बताने वाला हूं जिसे अगर आप इस बिजनिस को स्टार्ट करते हो तो आप परती दिन के हिसाब से जो है लग भग लग भग 10,000 से लेकर के 11,000 रुपे आप परती दिन कमाओगे दोस्तो एक ऐसा बिजनिस है जो बहुत ही कम लोग इस बिजनिस को कर रहे हैं और इसकी डिमांड जो है मार्केट में बहुत ज्यादा है दोस्तो यह जो बिजनेस है मैं आपको बता दूए कौन सा बिजनेस है यह बिजनेस है चैन लिंक फेंस का बिजनेस यानि कि जो एलुमिनियम का वायर होता है आप लोगों ने देखा होगा कि जो बैंक में जाली टाइप का लगा होता है और आप लोगों ने देखा होगा कि हाईवे पर लगा होता है जाली चार दिवारी टाइप का जो होता है जाली लगा होता है कि इस पार से उस पार आदमी ने जाने पाए या फिर आप लोगों ने देखा होगा खेतों में जाई टाइप के लगी होती है जो लोग मुर्गियां वगेरा पालते हैं वहाँ पर जाड़ी चारो तरफ से लगा के रखते हैं कि मुर्गियां बाहर निकलने पाएं तो ये चैनलिंक फ्रेंस का बिजनेस जो है बहुत ही चलने वाला बिजनेस है और इसका जो रा मटरियल दोस्तो है वो आपको 38 रुपे पर केजी में मिल जाता है रा मटरियल के अलावा आपका जो ट्रांस्पोर्ट का खर्चा है वो दो रुपे परत किलो के हिसाब से पड़ेगा प्लस इसमें आपका तीन रुपे परत किलो के हिसाब से जो है आपका जो मैनुफेरिंग कास्ट होगा वो आएगा यानि टोटल मिला के आपका लगभग 43 रुपे पड़ेगा और इसका जो सेलिंग प्राइस है दोस्तो वो 53 रुपे से ले करके 55 रुपे परत किलो ग्राम है यानि आप अगर इस बिजनेश को करते हो तो 10 से 12 रुपे परत किलो ग्राम आप प्राफिट कमा सकते हो और एक घंटे में हम अगर इसमें प्रोडक्शन की बात करें तो लगभग 130 से ले करके 140 किलो ग्राम आप प्रोडक्शन कर सकते हो यानि आप एक घंटे में 1300 रुपे से ले करके 1400 रुपे तक कमा सकते हो एक दिन में अगर 8 घंटे आप काम करते हो तो इस बिजनेस को करके आप लगभग 10 से 11,000 रुपे आप एक दिन में कमा सकते हो और अगर आप इसी तरह लगातार काम करते रहे 30 दिन तक तो 30 दिन में आप लग भग 3 लाख से ले करके सवा 3 लाख रुपे आप जो है कमा सकते हो अब दोस्तों हम अगर इसमें लाइसेंस की बात करें तो इसमें एक छोड़ा सा लाइसेंस आपको लेना होता है जिला उद्योग केंडर से आपको जो है रिश्टेशन कराना होता है और आपको एक GST रिश्टेशन कराना होगा उसके बाद में इस बिजनेस को आप आगे बढ़ा सकते हो दोस्तों मान लीजिए आप फुली आर्टोमेटिक मसीन लेना चाहते हो और आपके पास पैसे नहीं है तो आप अपने नेरेस्ट बैंक में जा करके वहाँ से आप लोन के लिए एपलाई कर सकते हो जब और आपका लोन एप्रूट हो जाए उसके बाद में आप जिला उद्योग केंडर में जाए जो वहाँ पर सीए होते हैं आप अपना जो है प्रोजेक्ट रिपोर्ट तयार करिए उनको आप बताईए कि मैं ये बिजनेस करना चाता हूँ और इसके लिए मैंने लोन लिया है तो उसमें जो है आपको लगभग जो है 25 से 35 परसंट जो है आपको सबसीडी भी मिल जाएगा और जो मसीन 11 से 12 लाख रुपे के आती है ये आपको 8 से 8 लाख रुपे में पढ़ जाएगी तो काफी जो चलने वाला बिजनेस है दोस्तों और इस बिजनेस को आप स्टार्ट करके अच्छा खसा मुनाफ़ा जो है आप कमा सकते हो और आप लोगोंने हाइवे पर देखा होगा लगा होता है बहुत से लोग खेतों में इसे लगाने के लिए ले जाते है तो इसका डिमांड बहुत जाता है और इस बिजनेस को आप स्टार्ट करके और अच्छा खसा मुनाफ़ा जो है आप जनरेट कर सकते हो आप हर महीने 3-3 लाख रुपे और दिन का आप 10-11 रुपे कमा सकते हो तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ सेर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाईए धन्यवाद